मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि ये सिगरिट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा? क्या ये मेरे स्ट्रोक का कारण बन जाएगा, जो मुझे अपने परिवार पर बोज बना देगा? क्या ये मेरे फेपडों के कैंसर का कारण बन जाएगा? क्या ये मुझे मुझे मूग के कैंसर या रिदे रोग या एंकसीमा की तरी दियाएगा अगली बार जब आप सिगरिट या बीडी पीने की सोचें तो खुद से पूछें ये सिगरिट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा तमबाकू आज ही छोड़ें सहायता के लिए 180-011-2356 पर कॉल करें या मिस्ट कॉल दे 011-221-9-1-7-1 पर जंगल में रहने वाला भूत नदिया जहर्ना जाने के रास्ते वो जा रही थी, सुनो जंगल में शेर भी रहता है, भेडिया भी रहता है इस कविता को लिखने वाली लेखक का नाम क्या है, बोलो बताओ Eddie Cherry Govind Nayer Eddie Cherry Govind Nayer Eddie Cherry ने बहुत सारी कविताएं लिखी हैं उनमें से ये एक खास कविता है, ये भूतों की कहानी, भूत कविता, भूत कविता, तो फिर हम जो पढ़ने जा रहे हैं उस कविता का नाम, भूत कविता, एड़चेरी के भूतों की कविता से हम पढ़ने जा रहे हैं एक कविता, मेरी प्यारी देवी कविता, अभी भी असे कैसे ही खड़ा है, हम उसे पढ़ने जा रहे हैं, इधर आओ, आगे से स्कूल में मुबाइल फोन लेकर आओगे, अपना मुझ खोल कर बोलो, तो फिर जाओ बैठो, बैठ जाओ, अरे उसे वहां रहने दो, तुम्हारे पिता को आने दो, अपने पिता का नंबर बताओ, क्या है, शैशी, अपने को होगे जलदी, चैलो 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 खाएंगे, जल्दी हो आगे से सा काम करोगे क्या, नहीं, लेकर जाओ ए चलो वो खेलते हैं हम लोग चलो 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 सब को बुलाओ सब साथ के लिए उससे पहले मैं पहुंच जाऊंगी ऐसा क्या काम है आज मेरा ड्राइविंग टेस्ट है ये हुई ना बात आगे से स्कूल के हॉल में फॉर्चुनर गाड़ी भी खड़ी होगी सही है ना मास्टर जी बच्चे लोग भी यहाँ पर है न तो अब गाड़ी चलाने के लिए भी जिखाएंगे सर मैं जा क्या हूं क्या हाँ जाओ जाओ तैंक्यू सर ये लो चावी आज गाड़ी तुम चलाओगी चलो जल्दी करो पकर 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 मुझा क्या बगाड़ी तैंक्यू पक lendार मुझा .. ओुँण एक पाइकेट विस्केट दे दो अरे चाय अभी तक नहीं दिया अरे जल्दी हाथ चलाओ दीदी अरे लीडी मुझे भी चाय दो ना है अरे यहां कोई पासिंग देने के लिए भीड नहीं है न सब को मैं देने वाली हूँ सब लोग शांती बना कर रखो अरे चेरे पर धूप ना लगे इसके लिए मैं मांगी थी तुम निकलो यहां से पहले अरे बड़ा यूनियन के रैपपर लाकि देने वाला निकल जाओ यहां से अरे कुछ टेंचन मत लेना गाड़ी स्टार्ट करो, क्लच दबाओ, गियर डालो और एक्सलेटर लो और बैटकर ऐसे दिखाओ जैसे तुमें सब आता है और चेहरे पर मुस्कुराहट रखना तुम पास हो जाओगी अबी रोड पे रनिंग टेस्ट है इस इंस्पेक्टर के साथ मैं जाकर गाड़ी में बैठने वाला कोई हमारा आदमी है क्या ज़रा देखतर आती हूँ हाँ, क्या हुआ? हाँ, एक हिसाब से एच डाल दिया आगे अभी रनिंग टेस्ट है वही डर है अरे तुम तो जीत जाओगी अरे बाप्रे, मैं तुम्ही दिखाती हूँ अरे अरे बाद में फोन करती हूँ आँ, स्ट्राइट स्ट्राइट साथ में रहने वाला एक आदमी गायब है यह कोई लुकाचिपी का खेले जो सच है वो बताओ मैं सच में कुछ नहीं जानती हूँ सर्च गाड़ी में बैठने वाले ट्रेनिंग आफिसर को मिलने के लिए बस यूँ ही आई थी वापस आते वक्त कार भी नहीं है, टीचर भी नहीं है फोन करके देखा तो फोन भी स्विच्च ओफ है अब मैं क्या करूंगी मेरे चीजस आप ही उस इंसान को लेकर आई थी न अरे मैं तो स्रिफ स्कूल के उस कीचर को लेकर आई थी अभी उनके घरवालों को मैं क्या जवाब दूँगे ये चाय की दुकान चलाने वाली औरत है वो क्या है ना उस लड़की के गाड़ी में एक इंस्पेक्टर बैट कर गया था कौन सा इंस्पेक्टर बैट कर गया था बेकार में जूट मत बोलिए हम सिर्फ तीन लोग डूटी पर हैं हम लोग यहां खड़े हैं ना एच डाला था बाकी फॉर्मेलेटिस पूरी हो गई है लेकिन रणिंग टेस्ट भी बाकी है सर सर ये फाइल देखिए कंट्रोल रूमे में मैसेज पास करो जल्दी करो आप अगे स्टेशन आजाईए रिटर्न कंप्लेन लिखवाना है लड़की के घर वालों को पुलिस स्टेशन आने को बोलो सर सर ये बेटी को दीजिए मेरी तरफ से बर्दे गिफ्ट है मैं उससे रात में बात कर लोगी अभी बेटी कैसी है सर हम ओके आउस्पिटल में ट्रीटमेंट चल रहा है भागवान से प्रात्ना कर रहा है कि जल्दी ठीक हो जाए सब ठीक हो जाएगा सर बीवी है ठीक है अब बात कीजे हलो हाँ बोलो सुनिए मैं कोची स्टेशन पार कर चुकी हूँ वैसे स्टेशन आने से पहले आपको कुछ चीजे खरीदनी है अरे तुमें बुलने की जरूरत नहीं है मैसेज भेजदो मैं गाड़े निकालने जा रहा हूँ और मेरा बद्दे केक लेना मत भूलना हाँ हाँ नहीं बुलूँगा आप आईये सर्फ गाड़ी मैं पाक कर देदा आईये सर्फ गाड़ी पार्ख कर देदा आईये सर्फ गाड़ी मैं पाक कर देदा पाक करता हूँ ठीक है सर्फ अरे एक मिन दिखाओ सर्फ नाम बदल देना अम्मून नहीं चिन्नू चिन्नू बेटी अरे ऐसे बोलेगो तो कैसे चलेगा आपके दुकान के सामने जो गाड़ी पार्क करते हैं उसकी जिमेदारी आपकी होती है ना? मानते हैं ना, इसलिए हमने सेक्यूरिटी रखी है यह हमारी सेक्यूरिटी है सर कोई गाड़ी चुरा कर बाग किया है क्या हुआ? क्या समस्या है? सर किसीने इनकी गाड़ी चुरा ही है यहां खड़े हो कर अब जगडा क्यों कर रहे हो जा कर पूलीस टेशन में कंपलेन लिखवा हो ज़रा पून दे से सते हैं क्या मैं तुम्हारा पापा बोड़ रहा हूँ पले स्टेशन जा कर ममी कुछ पीक अप कर लेना जल्दी जाना हमारी गाड़ी चोरी हो गई है मैं पूलीस टेशन जा कर आता हूँ सी मिस्टर थॉमस आज कल गाड़े चुडाना मामूली हो गया है उस आदमी के पास चाय पीने के भी पैसे नहीं होंगे शायर इसी लिए एक गाड़ी चुडा कर ले गया होगा वसे ये बताईए ये घटना घटे कितना समय हो गया होगा सर एक घंटा हो गया है तो अफिर उस गाड़ी को ढूड़ने के लिए माया बजार ही जाना होगा माया बजार? हाँ, चोर मार्केट है सर सर, न्यू कार है सर जो तोड़ने वाला है उसके लिए नया पुराना ऐसा कुछ भी नहीं है अब उसे फोकट में मिला है ना तो वो कुछ भी कर सकता है गाड़ी को तोड़ कर ही पैसा ले लेगा सर, वक्त निकलता जा रहा है सर आप कुछ तो किजिए करेंगे ना? अब उसके लिए हमें भी थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन आपको मैं एक बात बता दूँ कि गाड़ी जो है आप तक दो हिस्तों में बढ़ चुकी होगी एक बोड़ी और दूसरा इंजिन आपको में तेड़ पता रूसरा इंजिन इंजिन बड़ाई पूसरा इंजिन झाल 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 हर पदो पर काम करने वाले करमचारी ऑफिसर थॉमस के और गवर्मेंट हाई स्कूल की अध्यापिका बिनीता को भी अगवा किया गया है अभी तक पता नहीं है इसमें किसका हाथ है ये दो औरतों को सेक्स रैकेट के प्लान से ही इस काम को अंजाम दिया गया है ऐसा पुलिस दिपार्टमेंट का कहना है हम अपको कह रहे हैं कि अधर मच जाईए ये क्या है भाई मैं नहां कर आया हूँ अरे अच्छे काम के लिए आ रहे हो ना इसलिए उपर से आशिरवाद मिला है ऐसा सोचलो काफी है पानी गिरने से आशिरवाद मिलता है तो बंगले को सिधा पानी के अंदर ही बना लो इक है उपर आजओ जल्दी करो या टाइम हो गया है टाइम के बारे में मुझे मस सिखाओ तुम कितने बज़े आने की बात कीती तुम ने अभी कितने बज़ रहे हैं अभी बज़ रहे हैं सवा नो देखा अभी मेरे से जुबान मत लाला ना चलो तुम यहाँ से चलो अरे रभी भाई अच्छे हो ना हाँ हाँ बहुत अच्छा हूँ आज का चुटी है तुमारी इसको पहले कर भी देखा नहीं उसके बारे में मुझे बोलने की वैसे ज़रूरत नहीं है ना हाँ तुम गाड़ी निकालो मैं चाबी देखा रहता हूँ हाँ आजो आजो हाँ उस पार जाना है क्या हाँ उसकी तो तबियट ठीक नहीं है इसलिए वो हॉस्पिटल गया है उस पार ले जाने के लिए वही एक इंसान है और अब ही उस पार जाने के लिए फिलहाल तो कोई आदमी नहीं है क्यों न हम एक चाई पीले थे हैं मुझे नहीं चाहिए हाँ, मुझे भी नहीं चाहिए अरे आ गई तू बेटी, तुम यहीं पर रुको मैं अंकल को वहाँ छोड़ के आता हूँ आप छोड़ने के लिए जाएंगे तो फिर दुकान कौन संभालेगा रहने दो अरे तुम भी ना कुछ भी हो, काम तो करना ही पड़ेगा तुम तो वस मिनी ठांगे खिशती हो देखो, बीच में सीधे से बैठो उस पार पहुँचने तक इसे ही देखता रहूं क्या इसे अच्छा है आसपास के नजारे देखूँ आसपास बहुत खुबसूरती है ए तुम इसको मत देखो तुम सिर्फ नजारे पे ध्यान दो समझे मैं नजारों परी ध्यान देने वाला हूँ PG, MS Study, Sociology और जब काम की बात आती है तो हम के लिए टीचर मैं कहता हूँ देख लेना ये प्लस टू में फेल होने वाले हैं ये बात तया है देखा तुमने, तुमारी यही परशानी है आपने सुना होगा कि लोग औरतों को कॉमिनिस्ट बोलते हैं और आत्म निर्भर बोलते हैं और सोशलोजी बोल कर दिखावा करते हैं वैसे, अंकल एक बात बोलूं क्या अगर तुम इसी तरह बरताफ करोगे ना तो इस जनम में तुमारी शादी होने से रही उस दिन लड़की देखने के लिए गए थे वहाँ पोते के जैसी एक लड़की को भी देखा था उसने तुम्हें पसंद भी नहीं किया और दूसरा एक चर्च में हमने जाकर दूसरी लड़की भी देखी थी उसकी तो पूचो ही मत और उस रबर वगीचे वाली लड़की को जाकर देखने के लिए गए थे उसके बड़े पापा ठीक नहीं है तो तुम्हें कौन सी लड़की पसंद है मुझे बताओ सलमा करामी कौन है वो? कौन है वो? हमें एड्रेस दो हम जाकर ढूणेंगे उसे वो यहाँ नहीं है लेबनम में है लेबनम में? वो वहाँ क्या कर रही है? वो एक ग्यारा साल की लड़की है और जिब्बर की माशुका है आजकल की ये लड़कियां पागल हो गई है क्या? किसी से भी शादी कर लेती है आजकल तो ये नाजाज संबन बढ़ते ही जा रहे है ये कैसा गाँ है? हेलो, पैसे दे कर जाओ वो क्यो? भाड़ा तो देना होगा नहीं अच्छा हाँ, लो, ये लो रखो, आजो ये लीजे भाई शुक्रिया अच्छा बेटी, तुमा आगई मा बता रही थी कोई लड़की देखने आ रहे है कौन है बेटी वो? मैं नहीं जानती, शायद ये लोग हो सकते हैं ये लड़की थी क्या वो? ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है चलो हम वापस चलते हैं अरे, कोई बात नहीं रुको ज़रा देखते हैं लोग बोलते हैं कि किसी लड़की के पीछे नहीं जाना चाहिए लेकिन अभी तो हम लड़की देखने के लिए शुरुवात में किसी लड़की का पीछा कर रहा है मुझे ये ठीक नहीं लग रहा है अरे, तुम्हें ये नहीं तो दूसरी लड़की का इंतजाम में कैसे भी करवा के देता हूं तुम चलो बस यहां से तेरी बात सुनो न नहीं, रहने दो, बक्वास कर रहे हो तुम्हे, तेरी बोलो कहां जा रही है ये? मंदिर है कहां जा रही है, इससे पूछ के देखते हैं न हो सकता है कि बच्चे के लिए दूद लेकर जा रही हो प्रिश्न भाई, थोड़ी समान की जरूरत थी क्या चाहिए, बोलो न थोड़ा लड़ू, और थोड़ा हल्वा, चिप्स और और थोड़ी दाल भी माने बताया था, वैसे लड़का कहां काया बेटी, आप लोग कहां के रहने वाले हो अच्छे यही लड़का आईगा इल्लू वारी, वोड़का अंजेरी से हम लोग यहां जल्दी पहुँच गए और शादी करने वाली लड़की इतनी देरी से आ रही है वोड़का अंजेरी और अर्ना कुलों पास तो नहीं है ना, बोट में आना पड़ता है मामा जी, आईए यह कौन है? लगता है यही लड़का है आईए माम खीजियेगा, हम लोग आपको पैचाने नहीं वो क्या है ना, हम लोग नहीं सोचाने कि आप लोग इस तरह आएंगे आज कल के बच्चों का क्या कहना है? फोन तो कर देना चाहिए था, क्यार है आईए, अंदर आईए आईए मैं रवी पिल लई हूँ और यह यह मेरे अंकल है प्रभाकर ने बोला, आप मिलिटरी में थे मैं लड़की का मामा, यह वरगिस है वो बड़े मा का पती है और यह उनके चाचाजी है और यह है छोटे मामा उनकी बहन से शादी किया है और यह है जौनी, छोटे पिताची अरे, आपका यह स्टूडियो है ना एनिमेशन स्टूडियो यह टीवी में जो काटून देखते हैं ना ऐसा काम करते हैं यह दीदी लड़का सुन्दर है, मुझे पसंद आया ऐसा है क्या? तो तू ही शादी कर लेना मुझे तो मन्जूर है आपके होते वे गाउंवाले क्या बोलेंगे? चुपकर भागल लड़की हाँ, यह पहन लो यह सब किसलिए? अरे, तुझे देखने के लिए लड़के वाले आये है यह काफी है, मा अभी बेकार में क्यों ड्रेस को बदलना है? उस पार से लेकर यहां तक हम लोग साथ ही आये है उन्हें पता है देखा ना अपने अभी तक इसका बरताव ऐसा ही है दिल में जो भी है, वो बाहर बोल देती है कभी जूट नहीं बोलती सच काउं तो बिलकुल अपने बाप पे गई है और आपके पिता जी? अफेसर है, महराजा सेल में मा भी लेक्चरर है, एक सिस्टर है, प्लस टू में है यह पालकड बोले तो यह वही ना जो ठाक और खंदा नहीं बोलती है लेकिन वो कोचिन में है और हम लोग इनरकुलम में सेटल है चल, चल भी चड़ गई है इसको ठीक है चलो आपने हमारी पूरी बात सुन ले ना वही बात जो हम बोर्ट पे कर रहे थे जब शादी की बात होती है तो हम अपने फ्यूचर के बारे में भी सोचते है और लाइफ पार्टनर भी हमें ऐसी चाहिए होती है जिसकी सोच हम से मिलती हो लेकिन आज तक मुझे ऐसी कोई लड़के मिली नहीं आप मुझे नाम लेकर बुला सकते हैं बुला सकता हूँ बात यह है कि शारा मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और शारा तुम्हें आपका नंबर क्या है मोबाइल नंबर 94464 36898 ओके आपके आपके आपको खोना दो मुझे ऐसा डर लग रहा है कभी कभी मेरे मन में खायालाता है बीच बीच में मेरे दिल के अंदर एक चिंता भी उठ रही है वो तो तुम्हें मेरे लिए भेजा गया है याँ पर कितना दर्द है कितना अच्छा फील है कैसा फील? समझ भी नहीं आया ना? ये ले उस लड़की के प्यार में तुम पागल हो गए हो न वेटा? कैसा प्यार? उसने नमबर मांगा और मैंने नमबर दे दिया उसे जरूरत होगी तो फोन करेगी इसमें तुम्हारे अंकल को क्या तकलीफ होगी? तुम्हारी शादी होने वाली है तुम्हारी जिन्दगी का सवाल है कल सुबह तयार हो जाना उस गाओं के सरपंच की बेटी है और बोल रहे हैं कि लड़की फैशन डिजाइनर है बैंगलॉर में उसे अभी फोन करके बोल देता हूँ अंकल की तकलीफ के बारे में तुम मस सोचो तुम्हारी जिन्दगी के बारे में सोचने वाला हूँ मैं इस काम को मुझे कैसे भी करता है वैसे करता हूँ मैं तयार हो जाओं हमें कल जाना है अंब नहीं जाएंगे हम नहीं जाएंगे जाना है अरे समय बहत हो गया जमदिक RD अध 2017 अरे एबी तुम चर्च नहीं आ रहे हो क्या एबी तुम्हारे लिए कॉफी बना कर रखी है थंडियोने से पहले पी लो नाटक कर रहा है वो SMS का वेट कर रहा है हुम्हारे लो मस्ताइब अरण कर रहा है हुम्हारे लो मस्तेशना नहीं वेट कर रहा है तो छोड़ दो, रहने दो, हम मिले भी नहीं और वो फिर भी भाव खा रही है, हाँ, वो ग्या ना, अगर पसंद नहीं हूँ, तो उसे उसी वक्त, बता देना चाहिए था, वो उसके भागे में नहीं लिखा है, ऐसा समझो, कुछ भी हो, ये अच्छे के लिए ही हुआ है, को तो लोला काडू जाएंगे, वहाँ के सरपंच की लड़की जे शादी कराके, उनके घर के सामने लेफ्ट राइट डोल बजाएंगे, मैं नहीं चाहता हूँ, ऐसा कुछ हो, वैसे अंगल आप जो बोल रहे हैं, वो आप ठीक ही बोल रहे हैं, बहुत सी लड़कियों ने मुझे पसंद ही नहीं किया, किसमत खराब है कोई बात नहीं, टेल मी, वैसे हम मिल सकते हैं, अरे हां, क्यों नहीं, कहां और कब, वो स्कोल में, 11.30, ओके, ठीक है पर्यावराण को बचाओ, आम घर्त को लस्त नहीं होने देंगे परियावराद को बचाओ, हम दर्द को नस्त नहीं होने देंगे परियावराद को बचाओ, हम दर्द को नस्त नहीं होने देंगे परियावराद को बचाओ, हम दर्द को नस्त नहीं होने देंगे देखो, कानून के ओडर के मताबिक हम मिट्टे निकाल सकते हैं, ये कोट का ओडर है, कोट का ओडर, और कोट का ओडर आप सबको मानना ही पड़ेगा आगे से मिट्टी को चुराएंगे तो हम लोग चुप-चाप नहीं बैठेंगे, बहुत दिन से हम लोग बरदास्ट करते आए हैं, पैसे देने से इस तरह का डॉकमेंट्स और भी मिल जाएंगे, इसे दिखा कर आप हमें हरा नहीं सकते हैं अच्छा है, मुझे एक बात बटाओ, देखो, परशुराम का सर मिट्टी में चला गया था, और इसे लेकर बहुत हंगामा भी हुआ था, लेकिन इसे फाइदा क्या हुआ बताओ, कोई भी कुछ नहीं उखाड पाया ठीक वैसे ही, इस वक भी कोई भी कुछ नहीं उखाड पाएगा, भाई मैं कह रहा हूँ ना, जमीन की रक्षा हम लोग करेंगे, मेरी बात पर भरोशा रखो अरे, तुमारे भलाई के लिए ही बोल रहा हूँ, तुम बस अपने लोगों को ले जाओ, और चुप चाप एक साइड में खड़े रहो, और यहाँ पर हमें अपना काम करने दो, सुनो, तेरी बात समझ गया ना, चुप चाप अपने लोगों को ले जाओ, और आम बचाप अरे, पर लोगों को भाते हैं, और यहाँ फ़िशा काम को भचाओ, अ कने लोगों को बचाओ, और ना, तुमारे लोग, तुमाराल को बचाओ, अपने लोग को बचाओ, और चुया आइए, अप जिता फ्ले कर रहेंगे, ना, छोलंगे आम गीशा काम कर आँज, चुझा करें बाप्रें करें कोई बचाओ उन्हें बाबा अरे बाप्रें बाप्रें शोट लग गई बहुत जाड़ा अब रोकिये मैं दवा लेकर आता हूँ हूँ, हूँ, हूँ अड़े बाबा अड़े क्या करने हो श्रीकुट्टी जिले में सरकारी हॉस्पिटल में सब इंस्पेक्टर चंदरन नायर का ट्रीटमेंट चल रहा था तब कुछ लोग आकर वीलचेर पर ले जाकर इस घटना को अंजाम दिया है किडनाप करकर लेकर गए हैं कॉंस्टेबल जब दवा खरीदने के लिए गया था तब अलग वादी लोग चंदरन नायर को किडनाप करके लेकर गए हैं वहाँ अभी पुलिस की छानबीन चल रही है पहले जो दो घटना हुई थी उन घटनाओं के बाद ये लगाता तीसरी घटना है इस बात को लेकर पुलिस डिपार्टमेंट में हड़कम मचा हुआ है दो अरुतों का किडनाप हुआ है उस केस में जो छानबीन कर रहे हैं वो लोकल पुलिस शायद जिन लोगों को ढूंड रहे हैं उन्हीं रोगों ने दिन धाड़े उस किडनाप की घटना को अंजाम दिया है चैनल 5 से डिपोर्टर तारा विश्वनात अभी अभी जिसका किडनाप हुआ है ये किसने किया होगा क्यूं किया होगा ऐसा अभी भी हड़कम मचा हुआ है जिने कर किडनाप करके लेकर गए है उन सब इंस्पेक्टर चंडरनायर का वाइलेस सेट कूडा स्थल में पाया गया है चैनल 5 की रिपोर्टर तारा विश्वनात और उनकी टीम ने वो कर दिखाया जो पुलिस भी नहीं कर सकी बाकी की खबर देने के लिए हमारे साथ तारा विश्वनात चुड़ी है वीना, खोन के सिलसले में और किडनाप के सिलसले में वैसे तो पुलिस लोग छानबीन कर रही है लेकिन ये देखने से साफ साफ पता चल रहा है इस घटना को किडनापर्स ने प्लान करके अंजाम दिया है एसा है चंदरन नायर जिनका दिन दहाड़ी किडनाप हुआ है उनका वायरलेस सेट शेहर के कुड़े दान में पड़ा हुआ मिला है आईए हम आपको दिखाते हैं सच क्या है वो जानते हैं सबी ओफिसर लोग एक साथ मिलकर हिफाज़त करने के लिए तयार हो जाईए सवधान रहे कोई गलती ना हो सर इस घटना के बारे में आपका क्या कहना है एक पुलिस ओफिसर को किडनाप किया गया है और एक कूडे वाली जगह में उनका वायरलेस सेट पाया गया है आपके पुलिस डिपार्टमेंट में ऐसा क्या हो रहा है हम पुलिस वाले चानवीन करने हैं आप मुझे सिखाए मत जाए मैडम यहाँ जो भी घटना घटी है इस रिपोर्ट को हम पहली बार हमारे चैनल पे एक्स्क्लूसिवली दिखा रहे हैं इसे आप अभी अभी देख सकते हैं जनता की सुरक्षा करने वाले जब पुलिस डिपार्टमेंट है वो फिलहाल के लिए खुद ही उल्जहन में फसे हुए है चैनल फाइव से रिपोर्टर सारा विश्वनाथ तभी लोग पोजीशन पर पहुँच गए May I come in sir? Yes, please sit Thank you sir You have done a great job सिर्फ दो दिन में TRP की रिपोर्ट बहुत बढ़ गई है Congrats Thanks मैंने तुहें यहाँ एक बहुती important काम के लिए बुलाया है Sir पुलीस के चानबिन के साथ साथ चैनल फाइग का भी इन्वेस्टिकेशन रिपोर्ट तैयार करना होगा तोड मरोड कर पुलीस टीम जो कहानी सुनाती है उससे भी ज्यादा मुझे इंटरस्ट है कि हमारी टीम लाइव इन्वेस्टिकेटिव खबर जनता तक पहुंचा है इस केस की पूरी जिम्मेदारी तारा को देने के लिए एडिटोरियल बोर्ड ने फैसला किया है सिर्फ किड्नापिंग केस की स्टोरीज तुम इन्वेस्टिकेट करोगी I will try sir, good luck thank you सिस्टर क्या बात है शारा मेरी जोन से मिलना है अच्छा मैं समझ गई शारा ने बताया था उस क्लास में है ठीक है लारा ने बताया था उस क्लास में है सौरी एबी एक आधा घंटा प्लीज मैं अभी आती हूँ ठीक है अंकल क्या हुआ नहीं कुछ नहीं तुम उससे मिले की नहीं मिला था लेकिन अभी तक बात नहीं हुई उससे नारी अल है लेकिन फोड़ने के लिए कुछ भी नहीं है वहाँ क्या बात हुई मुझे बताना समझे ना यहां मुझसे रहा नहीं जा रहा है सिस्टर क्या हुआ मिले नहीं क्या मिला था वो भी आती ही होगी अब वैसी सिस्टर शारा ने मेरे बारे में कुछ बोला क्या आपसे कोई उसे मिलने आ रहा है Sister मैं आपसे पूछ रहा हूँ आप गलत मसमझो Sister मैं आपको अपनी बहन समझ कर पूछ रहा हूँ Actually, शारा ने कौन से शब्ड का स्तमाल किया Please, याद करके बताएए न दरसल मेरी लिए ये सब जानना बहुत जरूरी है You must consider a psychiatrist गॉट ब्लेस्ट। जब मैं डिगरी के पढ़ाई कर रही थी तब मेरे पिताजी गुजर गए थे उसके बाद बहुत सारी जब्मेदारी मेरे सर पर आ गई थी शादी के बाद भी मैं वो जब्मेदारी पूरी करने की आजादी चाहती हूँ एक so-called husband को ये सब सुविकार करने की कोई जबरदस्ती भी नहीं है वैसे ये भी अभी भी सोच सकते हो शान तो जाओ बस इतनी सी प्रॉब्लेम है ना अगर so-called husband बन कर रहना होता तो अंकल की बात कब की मानली होती एक बात सच बताओं मैं जैसा हूँ ना मुझे वैसी ही एक practical minded लड़की चाहिए मैं वैसी ही लड़की ढूंड रहा था ऐसी लड़की के साथ मैं जिन्दगी गुजारना चाहता हूँ और फिर मुझे तुम मिल गई और तुम्हारे अंदर वो सारी qualities ऐसा है क्या अब मैं समझी तुम्हारे अंकल शादी के लिए क्यों परिशान थे ये क्या है certificates certificates हाँ प्लस चू फेल हो गई हूँ पता है ना तो तुमने उस दिन की बाद अपने दिल पर लगा ली क्यों मैंने तो मजाग किया था एबी तुमने तो सच मान लिया इसलिए इसे साथ लाई हूँ एबी सिर्फ तुम ही नहीं सब लोग मुझसे यही सवाल पूचते हैं vector job का scope होने के बाद भी क्यूं इस तरह अनात स्कूल में job करती है मेरी बच्चपन से ही ख्वाईश थी अनात बच्चों को बढ़ानी की उन बच्चों के चेहरे को देखकर मेरे दिल को बहुत शांती मिलती है और थोड़ा बहुत पैसा मिलता है इतना काफी है मेरे लिए कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि समाज के लिए मैंने क्या किया है भगवान ने मुझे से पूछा तो मैं क्या जवाब दूँगी चलो एबी तुमने कुछ बोला नहीं कुछ बोलने के लिए ही नहीं शारा तुम निश्चिंत रहो मैं तुम्हारे साथ हूँ तो फिर डील या नो डील डील अंकल है हेलो एबी हेलो कट हो गया एक मिनट है ठीक है हेलो उंकल उंकल भाल में जाए तुमने किसलिए मेरा फॉन कट किया था तुमारा काम बन गया है अब मुझे रास्ते से इटा दिया तुमने अरे अंकल या आप कैसी बात कर रहे है यहाँ situation अच्छा है क्या अच्छा है सब कुछ बदल गया है मेरे बश्पन की खाईश पूरी हो गई लगता है मेरी किस्मत खुल गई है? सच बोल रहे हो? हाँ ओक्य अंकल, मिलते हैं हालो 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 हमारा क्या होगा यह जानने के लिए अंकल तड़प रहे हैं अंकल की फैमिली में कौन है? अंकल की फैमिली में मैं पापा, मम्मी, एलसा और अब और अब तुम भी हो फैमिली? अंकल बश्पन में ही गाउँ छोड़कर आ गए थे और आधी से जादा जिन्दगी उन्होंने हम दोनों कभी अलग नहीं हुए एक बार स्कूल के वेकेशन में हम लोग बाहर घोमने गए हुए थे हम सब नदी में वहां नहा रहे थे और मेरा पैर फिसल गया मुझे बचाने के लिए वो आगे आया मैं तो बज़ गया लेकिन वो और उसके बाद मैं ही अंकल का बेटा हूँ और मेरी जिन्दगी के सारे फैसले अंकल ही लेते हैं इसलिए जो भी अंकल कहते हैं मैं वही करता हूँ मेरे करियर मेरे व्यवार में मेरे जिन्दगी में हर जगा सिर्फ और सिर्फ तुम्हें अंकल की परच्छाई मिलेगी, और अब तुम्हारी परच्छाई. जब भी मैं फोन करूंगी, तब ये रिंग्टोन आईगी. ये लो इसे रख लो, एक बार और करो, हाँ, हेलो, हेलो, कैसा लग रहे हैं? ये रिंटोन? अच्छा है. पसंद आया क्या? उस गानी का मीनिंग समझ में आया क्या? नहीं. भगवान से मुझे कोई शिकायत नहीं है, जब तुम नहीं हो. मेरी जिंदगी में अगर तुम नहीं हो, कसम से, तो वो मेरी जिंदगी नहीं है. अभी और अच्छा लगा ना? ये गाना तुम्हें? बहुत अच्छा. आगे से इस बात को याद रखना. एडियो सिटी, मल्यालम. पेश करते हैं आपका पसंदिदा गाना. क्या बात है? एफम में भी यही गाना? क्या बात है? आठ साड़े आठ बजे का समय होगा. एक आदमे दुकान पर आकर थोड़ा राई का तेल खरीद कर चपल चोड़कर उजा करने के लिए चला गया. और दुकान भंध होने तक भी नहीं आया. मैंने इस गाड़ी को भी देखा. काफी देर से फोन की गंटी बच रही थी. आप उसे पैचानते हैं क्या? नहीं सेर. उसे तो मैंने पहली बार देखा था. क्या हुआ? किसलिए फोन की आभी? यहां किसकी मयत उड़ गई है यह जानने के लिए? शादी के समय पे पूरे खांदान को यहां खड़ा करके मंदर जाकर पूजा करने की बात बोलकर चले गए. तुम बे बचा इतना, क्यों हमें इस तरह का तकलीफ देते हो? मेरी इस बेटी का क्या कसूर है? इसने तुमारा क्या भी गाड़ा है? इस तरह गददारी करके हमें मारने से अच्छा थोड़ा गास लेट डाल कर जला देना था ना? कोचीन से प्यार में काम करने वाले करमचारी को किट्नाप करके ले गए हैं जनका नाम मनोज है. सूला तारिक बोला तो वेडिंग करीब है उसके बाद तो सिर्फ एक ही हफता है थोड़ा एक हफता फंक्शन को दूर रखना था क्यों इतनी जल्दबाजी करनी है कितने लोगों को बुलाना भी पड़ता है अरे तुम भी न एक हजार लोगों को बुलाओ लेकिन ये तो अपने हाथ की बाते न इसे दबा कर फोन कर लेना इतना काफी है जो भी तुमारे खास लोग हो उन्हें सामने से जाकर बुला लेना क्यों भई? सही वा वैसे किसी को बुलाने की भी जरूरत नहीं है न बस अपने हिसाब से फंक्शन कर दो हे जीजिस ये कैसे उचल रहे देखो तो जरा कुछ भी हो रिष्टा तुता हो गया है आब ने तो उसे इतनी दूर तक समझा दिया है सही बोला इसकी जिद को देखकर मुझे तो डर भी लग रा था पर अब जाकर मुझे ये शान्ती मिली है जिसको भी बुलाना है उसके लिए जल्दी से तयार करो शादी के काम पर लग जाओ टीचर और सर आप लोगों का काम इतना ही है बागी काम को मैं मिलेटरी स्टाइल में पूरा कर लूँगा काफी है ना जैसे तुम्हारे पापा बोलते हैं एबी वैसा ही करो एबी जाओ अंकल को ज़रा ड्रॉप करके आँ मैं बाद में फोन करता हूँ ये शादी होती है ना ये सब किस्मत की बात है इसके लिए इसको साथ जीना है ऐसा भगवान पहले से ही ते करके हमें यहां भेजते हैं मेरी जिंदगी तो तुम देखी रहो ना पॉलोटा गाओं में रहने वाले एक मिलेटरी वाले ने एक बिहार में रहने वाली लड़की को बीवी बना कर अपने घर लाया ये जोडियां साब उपर वाला ही बनाता है हाँ जिसको हम पसंद करते हैं उसे अपनाने के साथ जिने का यही जिन्दगी में बहुत बड़ी चीज है ए सुनो तो मैं तो बंपर लोट्री लगी है ना मेरा कमीशन का है अंकल कैसे कमीशन की बात कर रहे हो आप तो मेरी पुरी जिन्दगी हो अब ये चुपकर अभी अभी एक आदमी को ATM से किड्नाप किया गया है अभी अभी हमने जो देखा है एक फिल्मी स्टाइल में किया गया किड्नापिंग है किड्नाप का शिकार हुआ चौथा आदमी पेरुमल कपड़े की दुकान चलाने वाला साजी के यार है जब किड्नाप हुआ था उस वक्त सामने से देखा हुआ गवा सिक्योरिटी स्टाफ के जबान से जो सुना गया है वो चैनल फाइफ की तरफ से रीक्रेट किया गया सीन है आज सुबर साड़ी साथ बचे एक एटियम काउंटर के सामने खड़े होकर साजी के यार का किड्नाप हो चुका है तारा हमें और भी सुनने की दिलचस्पी है तारा एटियम के पास और क्या हो रहा है वीना चाहे छानबीन का मसला हो या मीडिया के तरफ से खबर जूटा करने का कोई पॉजिटिव रिजर्ट नहीं मिलने वाला है ऐसा पुलिस के बरताव से पता चल रहा है एक हिसाब से केरला के इतिहास में ये पहली बार हुई घटना हो सकती है इस किड्नैपिंग को लेकर जंता के बीच में हड़कम मची हुई है लगातार एक के बाड़ एक चार लोगों का किड्नैप होने के बावजुद अभी तक पुलिस किड्नैपर्स का पता नहीं लगा पाई है होम मिनिस्टर के और सब लोग जोश में आ गए हैं विपक्स के लोग पक्षदार को जढ़ रहे हैं इस घटना के बारे में और जाने के लिए हम से चुड़े रही है धन्यावार सर पर मन रहा रहे है सरch, ऐसी बात नहींकि कि हम लोग कोशिश नहीं कर रहे लेकिन हमें सबूत नहीं मिल रहे तो अभी रहमें काम करते हैं अखि बार वालों को एक इंटर्व्यू देते हैं मेरे प्यारे खिड्नैपर आगे से किड्नाप करने से पहले एक सबूत छोड़कर जाईएगा, हाँ, ठीक है ना, हाँ, नॉंसेंस, हलो, सॉरी सर, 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 ट्वेल अवर्स, जस्ट ट्वेल अवर्स, अब तक, जितनी भी छान मिन किये, उसकी डीटिल मुझे मेरे टेबल पर चाहिए, गॉट इट, ओके घ्यै ज़िए, खेलेज, थेले ले ए आज़ा array, भॉझा, ऍगा उपके थीजीर्यकल लेंस, आसे ए, द्योग मुझाए, तक लाटिया से थीज़ेंस, एक भी तॉमसे खुछाए, दॉझार जास् Ring द प结क, अजि़ेंस, आसे दूछाए, उरीज़ेंस, दूद्यर्स, अलो अलो सुनो, बस लापस रिटन लो हेलो, वह ऐसा है क्या? कब? वन सेकेंड, ऑके सुधी सीरियल किडनापिंग केस क्राइम ब्रांच को दे दिया गाया है तुम कब से इन्वेस्टिकेशन ओफिसर बन गई? अरे, देखो बस आ गई चलो चलो अब हम जा सकते हैं स्कूल अब लेत नी होगा ये चलो चलो जल्दी से लाइन में आगे खड़े रहना तुom चलो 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 बसा गई बसा गई आप मुझे अन्दर जाने दर ना जाओंगा चलो आंदर शीट चरधे रहो ए वो तिख के पास मैं बैठाओ नहीं नहीं मुझे ऊठाओ पिछे बैठाओ अभी पालकाड क्राइम राज के एसीपी हैं। उनका गाउं तन्जावू है। चला चला जल्दी उत्रा उत्रा। बाइ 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 बाइ। बाइ। बाइ एक चाय बनाओ। बराता हुशाब। अच्छी वाली देना। बाइ बाइ बाई बान मिर्क चक्ज़ एक चाय बाइ बाइ May ओके सर, गुड़ लग, थैंक्यू सर, यह, सर मेरे बेटी का हार्ट ओपरेशन है, कैसे बीस्तर पर पड़ी हुई है, आप देख रहे होने सर, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हर रोज मैं जो दावा खाता हूँ, उसके बारे मुझे याद भी नहीं रहता था, यह बगवाद, सब कुछ हो आई देखती थी सर, यह जानकी की मा है सर, अहां, बोलिए माजी, सुबह सुबह वॉकिंग के लिए गए थे, बाप बेटे दोनो, तब एक आर ने आकर ठोग दिया, फिर हमें पता चला, कि उनको हॉस्पिटल में लेकर आये हैं, एटीम से पैसे निकालने के लिए गया था मेरा बेटा, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, महेश, जिनका विकिटनेप हुआ है, उनके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, पुरा डिटेस, जल्द से जल्द यार कर मुझे भेजो, जल्दी, महेश, महेश, अस यूछ से समय है, धरी, यह में भाएखे विकिटनेप स्वार यह भी है, यह यह भी गाड़ी रूको, शापले है अव्यू एबी, गाड़ी रोको क्या है एबी? गाड़ी रोको एबी ट्रेन आए नहीं न आप तक हम अगले स्टेशन में चड़ जाएंगे ऐसा क्यों? अब हम इतने दूर आए हैं तो क्या हम बात भी ना करें? बात समझा करो अरे बापे तुम क्या बोल रही थी? मिस पारा मैथियो कुरियन बताओ क्या बोल रही थी? बगल के फ्लाट में कोई एक लड़की थी जिसके प्यार में तुम थे? सही कहा तुमने? मैंने सोचा तो था वैसे वो मुझे बहुत चाहती भी थी उसके पिताजी के गुजरने के बाद जब प्रपोस करने के बारे में सोचा मैंने तब समझ आया कि माबाप का दबाव क्या हो थी तो फिर? फिर क्या? उस फक्द भी मिरा दिल किसी और के इंतजार में तड़पड़ा था कौन है? बता नहीं लेकिन मैं किस करके बताता हूँ अरे छोड़ो ना क्यों तड़ पा रही हो मुझे? मा को तो पसंद आया ना? तो उससे क्या हुआ? तो फिर मुझे ढून कर क्यों आया? तो बहुत माहर हो एभी दिखो ट्रेन जल्दी, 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 एबी सीट मिल गई ना हाँ, मिल गई एबी, मुश्किल है हाँ, मुझे पता है जाते वक्त तुमने पलट कर भी नहीं देखा अरे बापरे किसी भी तरह ट्रेन पकड़ना ऐसा सोच रही थी और तुम्हें पलट कर देखने की पड़ी है अरे मैं वो नहीं पूछ रही हूँ किस करते वक्त तुम्हें पसंद आया क्या ठीक है हाँ हिसाब में इसे रख लो तेली महेश, क्या ख़बर है गोइंग वेल सर लेकिन बीच में एक खयाल आ गया वैसे सच बूलू तु सोच रहो मनोज पुदिमन के बारे में जो इनफॉमेशन मिली है वो एक बहुत बढ़ा रहस से है वो घर पर हमेशा जगडा करता है और ज़ादा तर उधार लेकर रखता है घर में इस तरह के मसले को लेकर जगडा करके घर को छोड़कर गायब होने की घटना इससे पहले भी बहुत कुछ हुआ इसके साथ अपनी बहन की शादी को लेकर जो मनोज बैंक में पैसे निकलने गया था वो घर आते वक्त गायब हो गया युमेन वैसे मनोज तो गायब है लेकिन ये किडनेप है ऐसा हम पैसला ले सकते हैं वैसे तो हमारे केस में इतना पैसला अगर बोला तो साजी के यार और एसाई चेंडरनायर और फिर उसके बाद लीजा थोमस बाकी दोनों तो वैसे भी मिसिंग है ना सर चाहे तो उसे हम केटनेबिंग बोल सकते हैं सर लेकिन ऐसा तो तो सिर्फ हमार अश्या कैसर बिर्लियंट आपजर्बेशन सर डू वन तिंग मनुज के फ्रेंड्स और ओफिस स्टाब को भी डिटेज पुछताश करो सुनो थोड़ा पानी देदो हर महिने टाइम पर भाड़ा लेता है लेकिन पाइप को ठीक करने के लिए बोला तो वो नहीं होता सुनिए बच्चे को संभालो पाँ मैं ममी सर हाँ रेचल मामला बहुत गंभीर है फेमिनिस्ट लोग असुविदा होने का समय क्या बात है सर हमारे विनिता टीचर का हस्वेंड शिप में काम करते है हाँ सर टीचर के मॉडल बाइक्राउंड के बारे में जारा एमेस करना है कुछ गोवा शिप रूमर्स आखबार में भी छपा है न उस रास्ते में जारा चान बिन करो समझ गई न ठीक है सर हम इसे किड्नेप समझ रहे है अगर इसके पीछे कुछ रास्ते में कांड है तो इसको कॉन्फर्म करना होगा ओके रात होने पर भी उस बेचारी रेचल को सोने नहीं देते हो अच्छा यही है ना वो टीचर विनिता देखने से ही लग रहा है बेचारी हाउस फाइफ है ये सच बोल रही हूँ हाँ तो सुनो किचन में दोसा बनाने जा रही हूँ जल्दी आओगे तो खाना मिलेगा सर्ट मेनेजर है क्या है सर भुलाओ से ओके सर जी कहिए सर क्राइम ब्रांज से हूँ सोरी सर मैं एक पुराना मिलेटरी वाला हूँ मेरा नाम हबलदार पुर्शोतम पिल्ले है बैठिये नहीं सर पिल्ले ही सर आप कितने सालों से यहाँ है चार साल से यहां मैनेजरों सर ओके इस पुरिया केंपस में टोटल कितने शॉप हैं साथ है हाँ उन साथों शॉप में से रहने वाले स्टाफ और मैनेजर सबको बुलाना है एनी प्रॉब्लम? नहीं सर मैं अभी बुलाता हूँ ओके सर सर कुछ दिन पहले सुपर मार्केट से जो कार चॉरी हुई है इसे आप लोग अब तक नहीं भूले होंगे एमाई राइट? उस आजमी ने चॉरी किया है रोड पर खड़े होकर मार्केट के गेट के सामने से ठीक है न? उस दिन शक होने जैसा यहां कोई गाड़ी को आपने देखा किया? बताईए अच्छे से आप लोग सोच कर उसके बाद बताईए यह केस कितना एहम है यह आप लोग जानते हो मुझरिम अभी भी पकड़ में नहीं आया है इसलिए अच्छे से आप लोग एक बार सोच कर उसके बाद बताईए आपके उपर कोई प्रेशर नहीं है इसलिए आप लोग की मदद मेरे लिए बहुत ज़रूरी है प्लिस कॉपरेट सर एक लाल कलर की ओमनी बेन उस दिन मेरी दुकान के सामने आए कहा पर कहा प्लिस कॉपर शो मि उस दिन काफी देर से ओमनी बाहा कड़ी थी फिर थोड़ी देर बाद एक आदमी निम्बू शर्वत पी निकले आया ओमनी के पीछे ग्लास के पीछे जो स्टीकर छपावा था वो भी मुझे याद है उसकी मैंने मोबाइल में फोटो भी खीची है अगले पल में वो ओमनी जट से निकल गए वो फोटो अभी मोबाइल में है क्या वो डिजाइन के लिए रखी है पर शायद देकलत हो गया होगा हाँ, है सर लाल कलर की ओमनी पीछे के ग्लास में इस खबर को पूरी सिटी में फैला दो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी घेर लो फास्ट अगला कारिक्रम दूसरी क्लास में पढ़ने वाली संस्कृती ड्रामा उन लोगों को सुनाई नहीं देता है हावा की जरिये शब्द तो सुनते है एब इधर देखो ना कितना चमकने वाला तारा है ना तारा देखने के लिए मुझे आस्मान में देखने के जरुवत नहीं तुम्हें देख लिया बस इतना ही काफी है कहाँ? इधर यह देखो मैंने देख लिया तारा हाँ मैश? सर क्या हुआ? अपने मनोज पूदी मन का? सर यह मनोज मामूली तोर से गायब होने को वोला तो यकीन नहीं हुआ वैसे मोबाइल फोन तो हमेशा अपने पास रखता है अगर वो गायब होता तो तो वो गाड़ी में छोड़ कर नहीं जाता सर एनिवे सुबह नौबजे मिलते हैं, ओके? ओके सर, शूब ओम मिनिस्टर इस्तिफादो किड्नैपिंग है अगर हम इसे अपने नजरिये से देखें तो इन पांचों को मिलाने वाला अंजान सुराग मिलेगा उसे फाइंड आउट करने के लिए मैंने तुम लोग के यहां बुलाया और उसी के बारे में बात करनी हैं, ओके? यहां महेश का पहला असाइन्मेंट यहीं था वो पांचों लोग यहीं अगल बगल में ही रहते हैं और यह पोस्ट आफिस के बगल में ही हुआ था उनमें वन पठोली, मार्केट नमबर टू, नया जक्षन यहीं पर नया जक्षन में गाइब हुए हैं जो भी किड्नाइप हुए हैं वो तीनों लोग नमबर वन विनिता टीचर और मनोज पुदियामना एंड एसाई चंदरनायर राइट यह जो मिनिरल मिट्टी निकालने के सिलसिले में अपने नये जक्षन के परिसर में ही हुआ है इन मामलों में दखल अंदाजी करने की वज़ा से एसाई चंदरनायर भी हॉस्पिटल में भरती किया गया है और किड्नाइप भी कर लिया गया है इन ब्रिक एक तो सिधा कुना हो सकता है नहीं तो पुदियामना जगा में जो भी किड्नाइप किया हैं उन पांचों में से तीन लोग आपस में नहीं दिखाने वाला एक सुराग है जो हमें दिखाई नहीं दे रहा है है न महेश इस परिसर में लोकल पुलिस के पास काई कंपलेंटा हैं लेकिन सरकार के दबाव की वज़ा से उस आदमी इसे कोई भी सरकारी कर्मशारी उससे पूश्टाज करने के लिए आगे नहीं आया सर सलीम साबू यस सर ना इट्स जो टन यस सर अरे छोड़ो मुझे मचसे जबरदस्ती मत करो अगर मैं अपने प्याओंगा ना लगो को मार कर मिठे में गार दूगा कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता फोड़ो फोड़ो मुझे तुमढ़ैंच मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता आ एक एक क्राइम अद्स्राइब डराइब और चुल सब के mobile phone की call list के details को मैंने चेक किया लेकिन note करने जैसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा एक details पता चली है जैसे ऐसा है चंदरनायर के phone में सिर्फ incoming details ही है और उसमें हर रोज 10 से लेकर साड़े 11 के बीच एक ही number से लगातार call आया है उस number को trace करने के लिए भी बोला है बैग और थैले में कुछ खास नहीं मिला है लेकिन साजी के यार एक sugar patient है उसका prescription ये लीजिए ममूटी heart foundation के लिए Lisa Thomas ने खत लिखा है ये साजी के यार के purse में से मिला है सर हाँ मैश टेल मे इस मिट्टी के निकालने के सिल्सिले में उष्टाज करने पर एक जानकारी मिली है सर हाँ बोलो उस परदर्शन में उसने हिस्सा भी लिया था इस मिट्टी निकालने वाले माफिया के तरफ से साजी के यार को बहुत सारी धमक्या दी गई है हम लोग वहाँ पर चंदिन करें वाई नाट विनिता, मनोज, चंदर नाय ये साजी के एसियर शौक देने वाले सबूत हमें मिलता जा रहा है ठीक है तुम समझ रहे हो न महेश यो प्रसीड बाई सर इसे आप भूल गए हैं ये सीजन टिकेट है लीजा थॉमस के बैग में था ये और ये जो टिकेट साजी के एर के बैग से मिला था उस नमबर में मैंने ट्राइ करके भी देखा लेकिन सुच्च आफ है अच्छे से लिखो वेटी मैं जैसा बोल रहे हूँ वैसा लिखो हाँ रेचल सर लेजा थामश, विनिता टीचर, मनोज पुदीमना, साजी के एर, एसाई चंदर नायर ये पांचो लोग मुलू करा कराई में फरवरी दो तरी को ट्रेवल किये हैं क्या इसका पता लगाना है इन पांचो लोग का घर और ओफिस हर जगा पे जांच परताल करना है आई वांट फूल डीटेल्स, नेड़े टुमारो जीजस का आश्रवाद हमेशा पर बना रहे हमेशा जीजस का आश्रवाद बना रहे अरे बच्ची निकले नहीं क्या अभी आ जाएंगे उचारा कहा है वो आ रही है हां The number you're trying to call is busy Please stay on the line or call again later The number you're trying to call is busy Please stay on the line or call again जिस व्यक्ति को आप कॉल कर रहे हैं, वो अभी व्यस्त है The number you're trying to call is busy Please stay on the line or call again later The number you're trying to call is busy Please stay on the line or call again later क्या हूँ मदर? सब कुछ रेडी है ना बेटी? हाँ मदर ख्याल रखना कुछ खाने पीने की जरुवत हो तो सिस्टर को बोल दो रास्ते में कुछ भी खरीद कर खाना मत और बच्चों का ध्यान रखना दोपेर में कोई अच्छे होटेल देखकर रोपने के लिए बोलो हाँ तो फिर तुम जाओ ठीक है मदर आँ वैसे मेरी सिस्टर बीच में हॉस्पिटल जाने की बात कर रही थी शारा तुम फोन करके पूछ लो ठीक है चलती हूँ हेलो सलीम केनु हेर मी हाँ सलीम अच्छे से ध्यान से सुन लो विनीदा टीचर एसाई चंदर नायर ये सब लोग फरवरी दो तारी को एरना कुलम पैसेंजर ट्रेन में एक साथ ट्रेवल किये हैं इसका पता लगाओ और खास्त कर दोनों के घर पर जाकर पूछ ताश करो कुछ मिस नहीं होना चाहिए और ब्रिंग दे डीटेस उन माइ टेबल तुमोरो इटसेल्फ, ओके? क्या हुआ सर? पांचो में से तिन लोग उस ट्रेन में उस तारीख को ट्रेवल किये हैं कम ओके सर एसाई चंदर नायर और विनीता टीचर इन लोग के बारे में पता चल गया है तो जिनका किडनाप हुआ है वो पांचो एक ही ट्रेन में ट्रावल कर रहे थे इसका पता चला तो हम किस मुकाम पर पहुँचेंगे सर? वही सच्छा ये को जानता है? लेट्स ट्राई सर कर दो फ्तुर नाओडान था एक नाओड़ चाए रेसे उड़ार हुआ तेसे एड़ दोुझात कर दोुझाति हो ज़ाड़ है साब मैं सच बोल रहा हूँ, मैं कुछ नहीं जानता, रादा कृष्णा टेक्स्टाइल के ओनर मुर्गन की गाड़ी है ये, उस आदमी का घर को एमबूतर में है, जब भी वो घर जाता है, तब गाड़ी यहीं पर छोड़ जाता है, साथ आट दिन हो गए वो वापस नहीं आ अलावा, गाड़ी इस कमपॉंट के भार कभी नहीं जाती सर, फिलहाल के लिए इस आदमी को छोड़ कर रखो, हापते भर के लिए यहाँ दो कंश्टवर रखो, निगराने के लिए, ओके सर, तो बिस गंदे, एबी मैथ्यू कूरियन, तुम इस चर्च के रस्म का पालन करते हुए, सारा मर्यम को दिल से अपनी पत्नी के रूप में सुविकार करते हो, सुविकार है, सारा मेरी जॉन तुम इश्वर को साक्षी मान कर इस चर्च के रस्म का पालन करते हुए एबी मैथ्यू कोरियन को अपने पती के रूप में सुईकार करती हो सुईकार है मज़े हमारे जीजस के आशीरवाद से सभी लोगों को खुशी की जिन्दगी मिले मैं ऐसी प्रातना करता हूँ आज और हमेशा हमेशा लोग इसी तरह खुश रहे आबाद रहे और शान्ति से रहे आमीन शादी हो जाने के बाद इस तरह लड़का लड़की को साथ में नहीं बिटाते हैं ऐसा बाइबल में लिखा है किस बाइबल में? अमारी बिरादरी की बाइबल में रभी अंकल मेरा न स्खूल जाने का वक्त हो रहा है न हाँ हाँ बस पहुँच गए आजाओ आजाओ यहाँ किसे मिल ले आए हैं? हाँ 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 कारण खरोर मिला हा कि रमार रड़ कार ने भीर हागा ओड़ मेरा आ आ रागा जना, आ रड़ कार आ जना रागा अ एके जा पर now कि बागा है ये सब मेरे भिटे आदी आदी की तरफ से तुम्हारी शादी का तोफा है इतने दिनों में अभी तक हमारा सफर यहां तक पहुंचा है इस जक्षन में ट्रेन और फिर सिधा आपहरण आपहरण के रिस्क्यू में अभी तक कोई भी डेवलप्मेंट नहीं दिख रहा है उस परिस्तिती में यहां पार्किंग में एक रेड आमनी उसके बाद हाँ महेश सर हलो हलो सलीम तुरंत महेशे कनेक्ट करो ब्रिंग दे डीटेल्स रिचल कम ओके साजी को गाड कर रख दूँगा मैं आँ one second सर महेश हाँ महेश सर विनीदा टीचर उसी तारीक को उसी ट्रेन में सफर कर रही थी यह टीचर के हस्बन को भी नहीं पता था सर ऐसा सफर था यह विनीदा टीचर की दीदी के घर पे एक फंक्शन था उस दिन टीचर एरना कुलम गई थी टीचर का परिवार और उनका हस्बन जादा तर एक साथ नहीं रहते थे उसका भी कुछ पता नहीं चल रहा सर उस पेचारी की तो एक बेटी और बीवी थी वो चंदरनायरन की बीवी का आजकल क्यों इतना डिमांड है बड़े बड़े सहाब आजकल उसे पूछते वे आ रहे हैं यहां तुम्हारा पती यहां गया क्या तुम्हारा पती वहां गया क्या मैं एक चटाई बिच्छा कर यहां बैट जाते हूं तुम्हें जवाब देने के लिए क्या बोलते हो इस उमर में बूढ़ी को ले जाकर आप जेल में बंद तो नहीं कर सकते मेरा समय बरबाद मत करो, आ जाते हैं हाँ, सर का बाल अभी तक उगा नहीं है इतने में मूझे काटने में लग गये हो बिल्कुल बाप पर गया है मुझे दो, मुझे भी खेलना है दो ना मुझे, दो ना मुझे पहले मैं खेलूंगा फिर दूंगा तुमारा नाम क्या है? पुष्प कुमार इस बुड़िया के पीशे पड़े रहने से आप लोगों को कुछ फायदा नहीं होगा तुम मुझे एक सुर्पे दे दू और बागी की जानकारी के लिए उस माली के पास जाओ माली क्या कर? वहाँ कौन है? वो उसका नया सेट अप है वो वहीं रहती है नर्स का काम करती है न? रेचल सर कम यहां पास में कोई नर्स रहती है न? नर्स? नर्स? अच्छा वो डोली सिस्टर वो नर्स अभी कहा है हम को पता नहीं है सर इस इलाके में वो कब आती है और कब चले जाती है किसो को कुछ ख़बर ही नहीं बीच में थोड़े दिन के लिए आती है और फिर चले जाती है यहां पर्मनेंटली उनका कामी नहीं है काम करो, यहां कोई भी आये, इस नमबर पर कॉल करके बोल देना यह के सर, हाँ, सर एबी, एबी, ट्रीन का टाइम हो रहा है बस एक बर सर से मिल लेते हैं, फिर चलते हैं यही उनका घर है, चलो लीजा और मैं हमेशे एक ही वक्त पर यहां से निकलते थे एबी, अरे जानू टेंशन क्यों ले रही हो, आजाओ काफी दिल्चस्प है यह, आक्षन में इस पेंडिंग की कीमत बहुत ज़्यादा होती है आह, यह है अंकल, जेन जोसफ सारी पेंटिंग्स जोसफ सर बेशते थें शान्ती निकेतन में अध्यापक थें और आंटी कलाचेतर ग्रूप के साथ कुछ डान्स प्रोग्राम के लिए गई थी वहां और फिर रेजिस्टर्ड मेरिज तक इनके कहानी पहुँच गई और शादी के तीसरे साल में ही एक कार एक्सिडेंट में अंकल चल बसें तो फिर आंटी ने शादी नहीं की? कैसे करती? आंकल की ये सारी प्रिंटिंग्स को छोड़ कर आंटी एक पल भी नहीं रह सकती सही कहँ तो आंटी अंकल से बहुत प्यार करती है एक लेड़ी शाज हां के तरह वो ये घर कभी नहीं छोड़ सकती बहुत अच्छी खुषबू है यहाँ कहीं तो गजरा का फूल लोगा है मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा तुम्हारे बालों के बारे में बात कर रहा हूं चुप करो आण्टी यहाँ कितने साल से रहती है यही कुछ साथ-आठ साल अच्छा लगा, पसंद आया हां बहुत पसंद आया हमें भी इस तरह का एक घर बनाना है अभी यहां इसी तरह का नजारा होना चाहिए यहां खड़े होने पर आकाश और धर्टी के बीच में खड़े हैं मुझे ऐसा लग रहा है मुझे ऑबी त़म्हारा जयकेट है तुम्हे अभी तक जयकेट को देखा नहीं क्या देखा है लेकिन इतना ब्चिफुल कभी नहीं देखा एभी मत करो ऐसा अरे मुझे देखने दो модen अरे सुन अ अरे सुनो ढूं ना अरे ही ही है यह एभी अंधी ब्रीन यहींtha. तू क्या मैं तुझे देखूंगा मैं इस ट्रेन में आता जाता रहता हूँ छोड़ूंगा नहीं तुझे अरे पहले अपना काम ठीक से किया करो रेलवे पुलिस की धमकी देता है पुलिस पकड़े की तो फॉजी मुझे आकर चुड़वाएगा बड़ आया धमकी देने वाला रुको इधर क्यों बाग रहे थे क्यों बाग रहे थे जल्दी बताओ बॉल जल्दी सर आपको देखकर डर के मारे भाग रहा थ है डर के? किसले अप आप रेलवे पुलिस वाले नहीं है क्या मैं तो खामा का डर गया था इस ट्रेन में शची तुम्हारा हर रोज जाना आना होता है न? हाँ सर फेरवरी दोको एरना कुलम से मुलू कुरा पैसेंजर ट्रन में तुमने सफर किया था क्या? अरे साहब रेलवे पुलिस पकड़ लेगी तब भी मैं यही रहूँगा वरना मेरी फैमिली भूकी मर जाएगी न? उस दिन ट्रेन के सफर में इन आद्मियों में से किसी को भी देखा अरे बापरे ये तो अपने चंदर सर है इन्हें तुम जानते हो क्या? हाँ कैसे नहीं जानूंगा? चंदर सर तो मेरे बहुत करीब है, खास रिष्टा है और हाँ डॉली सिस्टर के साथ इनकी सेटिंग है जिस दिन मैंने चंदर सर को आखरी बार देखा था उसके बाद मैंने उन्हें फिर कभी नहीं देखा वो यहाँ दिखाई नहीं दिये ठीक है वैसे जिस दिन से गायव हुए हैं उसके बाद मेरा मतलब दो फेरवरी को इस ट्रिपल पैसेंजर ट्रेन में सशी चंदर नैर से मिले थे क्या? बताओ अब वो क्या? अच्छे से तोश कर बोलो, उसे देखा गया? अहां देखा था सर उस दिन चंदर सर उसी ट्रेन में थे आपने अच्छानक से पूछा इसलिए याद नहीं आए ये तो तय है सर याद रखने के लिए एक वज़ा भी तो होती है उस दिन त्रिचूर पार करते ही मुझे स्कौर्ड ने पकड़ लिया उस दिन मेरे जेब में कुछ पंदरा हजार उपए थे वैसे उस रास्ते में जाने की कोई वज़ा तो नहीं थी पर वड़कांजेरी पहुचे तब चंदर सर मिले उन्होंने मेरी जान बचाई भगवान की कसम बोलता हूँ उन्होंने मुझे स्कौर्ड से छुड़ा है अच्छा तो किस कमपाउड में थे तुम उस वक्त लास्ट कमपाट्मेंट में लास्ट? वही सर, लेडिस कमपाट्मेंट के बगल वाले कमपाट्मेंट में वहां से उतर कर जाने के लिए मुझे आसानी होती है लास्ट ट्रिप में मैं हमेशा उसी में चड़ता हूँ जो भी किड्नेप हुए हैं वह पाँचो लोग फेरवरी दो तारिक को जरनी तो किया है ये तो कंफर्म हो गया है अब यह में पता लगाना है कि वो पाँचों लोग एक ही कमपार्टमेंट में ट्रेवल किया हैं या नहीं? सर, पाँचों लोगों में दो लोग लीजा थॉमस और मनोज पुदीमना इसी ट्रेन से आते जाते हैं उनके ओफिस में जाकर को पैसेंजर की साथ पूछता अज गिया तो कभी कबार मैं इस आदमी को पहचानता हूँ मैं और मनोज जब चाय पी रहे थें, यह आदमी वहाँ आया था ऐसा है क्यों? यह मनोज का पहचान वाला है और फिर हम एक ही कमपार्टमेंट में सफर कर रहे थे सर, त्रिचूर के बाद ज़्यादा तर लोग कम हो जाते हैं बाकी कुछ बचे हुए लोग पत्ते खेलते हैं सर, उस दिन मनोज और यह तीन लोग साथ थे नाम तो याद नहीं सर, बीच में हमने ऐसा ही को भी ट्रेंड में देखा था लीजा और मैं हमेशा एक ही वक्त पर यहाँ से निकलते थे परवरी के दो तारी को आपके साथ इन में से कोई सफर कर रहा था क्या ये तो थे, और दाड़ी वाला ये भी साथ में था आप लोग कॉंसे स्टेशन पे उतरे थे तब ये चारों लोग सीट पर थे क्या हाँ सीट पर थे, वो लोग पत्ते खेल रहे थे मैं वड़कान जेरी में उतर गई थी, तब भी ये लोग सीट पर थे हाँ, टेल में मैश लीजा थांस के साथ जो और रहा सफर कर रही थी वो मनोज कुदामनी और विनीतर टीचर को पहचान चुकी है वड़कान जेरी तक ये लोग साथ गए थे लेकिन एक बात हो रहा है सफर, पुषकर नाम को एक लड़का उन्हीं के साथ सफर कर रहा था हमने उससे पुष्टाच की है सफर वेरे गुड मैश, ब्रिंग इम एक फूल देने से पूरी जिंदगी तुम्हें खुशी मिलने जैसा लग रहा है शादी के बाद जॉइन करीगी ऐसा शारा ने बोला है, फिर भी हमारे दिल में एक छोटी सी शंका भी है चिंता करने की बात नहीं है, छुटियां खत्म होते ही वो यहां आ जाएगी, इनकी टीचर बन कर वैसे तो यह भी तुम भगवान का आश्रवात पाने वाले नेक बंदे हो, तुम्हें देखते ही मुझे पता लग गया उस दिन आपने कहा था, you must consult a psychiatrist, कहा था ना आपने ये क्या मैंने? मदर अरे वैसे उस दिन तुम्हारे रवाईया को देखकर कौन नहीं बोलेगा ऐसा वैसे शारा को सब समझ आती है, वैसे अभी देर हो रही है, शलो साबू रेडी रेडी, शाम के टाइम लेट होगा तो ट्राफिक में फस जाएंगे, चलो टिकेट वगरे सब ले लिया ना बेटी है ना, स्टेशन टिकेट है न मदर तो फिर डरने की जरुवत नहीं पापा, वो समान सब कहा है? अरे भूली गया, अच्छा हुआ याद दिलाया इस सब क्या है? साबू भाई को मेरा घर पता है बच्चों लोगों के साथ सब लोगों को आना है सभी बच्चों ने मिलकर ये गिफ्ट दिया है जो भी किड्नाप हुए हैं उन पाच्चों में से दो लोग फरवरी दो तारी को मुलूर कर पैसेंजर ट्रेन में एक साथ सफर कर रहे थे ये तो तै हो चुका है आगे क्या है सर एरना कुलम से लेकर पुंगदम थक इस सफर में खास कर उसका अंपार्टमेंट में बोलने जैसी कोई गट्या नहीं हुई है मेरा मतलब है जो भी किड्नाइप किये गए हैं उन पांच लोगों में इंवाल्व या क्लैश या इशुज आपस में बिलकुल नहीं हुआ है हमें जो भी सबूत मिले है उसके स्टेटमेंट से यह साब पता चल रहा है एमाई राइट बट वाट पुंगदम तू मुलूर कर इसके बीच एक छोटी सी कोई न कोई इंसिडेंट तो हुआ है रेचल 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 क्राइम रिकॉर्ड से यह सारे डिटेल्स को कावेस पर लिखो हां रेचल चाहिए गो एंड कलेक्ट अज के रेचल रेचल चलिए उसी वजह से तो देर होड़ी है इतर ट्रेन चुट जाएगी अरे चल्दी चलो अरे अरे वापस को लेगर जाना है तुम पंदा दन के बाद वापस यहां आई रही हो ना मैं उसे अपने पास सेफ रख देता हूँ तुम चिंदा बख कर मुष्ट आप चलो बाठेगे वाज़ा तुम आपस तो तुम तो भीड रहे है फिर बिलकुल आएंगे अच्छा ऐसा फिर तुम मेरी भी शादी है इनिवेस आप ट्राइगे प्रवरी की दो तारिक को यह भी मुलू रकर पैसेंजर के उसी कपार्टमेंट में था उनका तो शिनाक्त कर दिया गया है और खास इस बात यह है कि इससे हमें और भी बहुत सारी इंफोर्मेशन मिली है सर वो क्या है फोटो में जो पांच लोग है उसके अलावा दो लोग और उस कंपार्टमेंट में थे कौन थे वो लोग मुलूरकर रेलवे स्टेशन के बाहर बेकरी चलाने वाला रवी है उसका पूरा जब खाना खाने गए थे तभी ये घटना हुई है सर तभी हुआ ये खबर चारों तरफ फैल गई है सर गाड़ी शहर छोड़कर चा सकती है सर सुनेक्स्ट देखते हैं अब क्या करना है इस्क्यूज में कौन है क्या चाहिए मिष्टर अभी प्लाई हाँ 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 कम आपका किड्नेप होने की संभाव ना है क्या किड्नेप कोन करेगा प्लीज कोपरेट पहले बताइए तो मुझे कहां लेकर जा रहे हैं कम फास्ट गेटिन फास्ट सीट मिली क्या नहीं सीट नहीं मिले यहाँ पर तो प्यार रखने की भी जगे नहीं है बहुत भीड है जब यहाँ बैटने के लिए जगे मिलेगी तब मैं बात करती हूँ ओके वैसे परिशानी क्या है सर मुझे क्यों लेकर आ है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है प्लीज उस आदमी का भी किटनाप हो गया है इस बीच छटे आदमी का भी किटनाप हो चुका है वट कांचुरी में रहमानी चिकन स्टॉल चलाने वाला रफीक का ड्राइविंग लाइसेंस और बॉस से तीन हजार रुपए उस गाड़ी से बरामद हुए है स्विच अब फॉन्स जल्दी करो एवरीवन है दिस वन डट वन ये सर्ट मिश्टर आवी पिल लाइए सर कम शेह अरे यार यह कहां जाकर मर गया बहुत देर हूँ गई है ओके गाईस हम शुरू करते हां ठीक है जिएर्स अहां सीट मिल गई है थैंक गॉड एभी तो कहा हूँ एभी तो कहा हूँ एभी यह इतनी आवाज किसके आरे ही है यहां सब मेरे दोस्ती है अपर कौन है सब एक साथ ही यहां बैठे हो आप दिया ज़ो इन लोगों जानते हो क्या टेल मी डू नो देम नहीं जानता ओके एरना कुलम से इवनिंग 6.30 को निकलने वाली मुलुकर पैसेंजर ट्रेन में फरवरी दो तारिक को आपने सफर किया था क्या? हाँ, सफर किया था उच दिन आपके साथ कौन-कौन थे? टेल में, मैं अक्केले था अरे पीप, इजए क्या बात है, क्या बात है? रुगो, रुगो, आभी तो कुछी दिन हुआ है, नई जिन्दे की शुरुआत करके इस दूले के लिए मैं गाना तेली करो जाताँ बेरा हिया आया है, पिय और पिय पुंक्दम इस्टेशन से मुल्लू कर सफर करने वाले कमपार्टमेंट में कितने लोग थे? मैं अकेला था. बिलो ठेन? अब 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 ठेन? बताया ना, मैं नहीं जानता. वैसे आप कौन से स्टेशन पे उतरे थे? मुल्लूर करे. आप जाब उतरे थे, तब आप अकेले थे क्या? नहीं. अब आपको ताश खेलने आता है क्या? आता है. ट्रेन की सफर में कभी ताश खेले हो? नहीं. फेरिवरी दो तारिक को आप जिस कमपार्टमेंट में सफर कर रहे थे, वहाँ ताश खेलने वाले टीम थी क्या? बताओ. बोलो. याद नहीं है. यहाँ कुछ लोग ताश खेल रहे हैं. बड़े अजीब से लोग हैं. आपका सीट नमबर कितना था? पैसेंजर ट्रेन में सर सीट नमबर कौन देखता है? आप कहाँ बैठे थे? याद नहीं है. ओके. एरना कुलम से मुलूर कर के सफर में इस फोटो में जो पाँच लोग हैं उनमें से किसी को वी कमपार्टमेंट में देखा है क्या? नहीं. इनका चेरा कभी कहीं और देखा हो कुछ याद है? नहीं. लेकर आओ. सर. इसे जानते हो? नहीं. अरे? सर. इसे जानते हो? गेट अप ऐसे? देखा नहीं, सुना नहीं, जानता नहीं, याद नहीं, इसके लावार कोई शब नहीं है क्या? इस्टे रवी पिल्लाई, आगे से मेरे सवालों का जवाब सच-सच दोगे, नहीं तो सच निकलवाने मुझे आता है. इए मैश, दर्वाजा बंद करो. सर. फिर वरी दो तारीको, एरना कुलम से मुलूर कर जाने वाली, पैसेंजर ट्रेन में पुंगुदम से लेकर मुलूर कर के बीच, आपके कमपार्टमेंट में, कुछ तो घटना घटी थी, वो क्या है, बताओ, जल्दी बोलो. पच्चास किलोमीटर की दोरी, गहरा सननाटा से भरा हुआ, बहुत ही दर्दनाक दुर घटना, वहां एसी कौन से घटना घटी थी, बोलो, जल्दी बताओ, पुछ रहा हूँ, 755 को गाड़ी पुकुंदम से रवाना हुई थी, 825 को गाड़ी मुलूर कर पहुंची थी, कहां तक पहुंची तुम? कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, कुँगु तम क्रॉस कर रही हूँ, बहुत ही कम दूरी, बहुत कम पैसेंजर, सोच करें दिल दहल जाए, ऐसी घटना आपके सामने घटी है, वो क्या है बताईए? तेल में रवी, तेल में दे प्रूथ, जमें देल में, देल में धेल में, तेल में, वो कुछ। लाए कर कुछ। हेलो कुछ बोल क्यों नहीं रही हो जाना यस आई चंदर नाय साजी के यार मनोज गुदियन विनिता टीचर लेजा थामस रफिक कहा है ये सभी लोग सलेम एक सिग्रेट जलाओ कोई मरा नहीं है छह लोग जिंदा है कल साड़े ग्यारा बज़े शारा का सोलवा दिन है उसका करिया करम होने तक उन सबी छह लोगों को कुछ भी नहीं होगा साड़े ग्यारा बज़े के अगले मिनट से एक एक करके सभी लोग मरेंगे नरक में पहुचेंगे। यह क्या है। आपको यह सब करने की क्या जरूरत थी। अगर इसकी वज़ा शारा की मौत है, तो कातिल, कातिल तो पकड़ा गया ना। फिर फिर इस सब क्या जरूरत थी। कातिल। यह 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 सारे कातिल। कैसा कातिल। इन्होंने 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 इन्हों ये ले, ये देख, ये, ये, मैरा प्रमाइब, गोफ्य है, आइ, कोफी पीएगा खुई, जाए कोफी, प्याइगा च्न्दरा सहराब का खेल तो दिल्चस्प है, लो गर्मागरम, चाए कोफी, आरे मेरे खेलने के बाद ही आपको खेलना है न, लगता है लास्ट बस भी निक अच्छा चल ना चल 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 अरे हमारा लास्ट बस निकल गया ना तो बस टैंड पे रहना पड़ेगा मैंने कहा ना अरे धन्दा तो अच्छा हो गया ना फिर आटो पकड़ के चले जाना वैसे ये मुलूर करें स्टीशन का पहुँचेगी दस मिनिट की दूरी है अगर इसी तर चल ती रही तो श्यामाश! वह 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 आज क्या बात है अभाट अरे सब अजनी कीचो जन कॉई नीचे गिर गिया है अरे यह उनका रोज का नाटक है वाटकांज़ी आते हैं और रुकूदगर चले जाते हैं उसे किसी ने धक्का दिया है, वो फॉन पर बात कर रही थी, मैंने अपने आखो से देखा, आप चैन लीजिए अरे क्या दर रहा है, आप ज़रा रुकिये अरे चल, हट पुछे, हट आपको बोला ना, हटो, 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 हटो अरे ट्रेन भी इतनी दूर आ चुके, चैन खीच कर क्या गरेगा, वो भले भीक मांगने वाली हो, वो है भी तो इंसान ना, दूर हो तो, अरे बहन जी, आप मेरी बास सुनिए, एक लड़की वहाँ पत्ती ने, जो नीचे गिर गई है, अरे एक लड़की नीचे गिर गई है कम से कम उसे बचाने की कोशिश तो कर सकते हैं, यह भी ना, मैं तुमसे एकसा के भाई की तरह पूछ रहा हूँ, प्लीज उसे बचा लो, हाँ, सुनिए जी, मैं पहुच गई हूँ, हाँ, स्टेशन के फ्रंट गेट पर आपका इंतजार करती हूँ, अब वही पर आ जाना ठीक है, छेलो, उनमें से दो आरत, एक लड़की नीचे गिर गई है, और मौट से जूज रही है, और किसी ने मुड़कर भी नहीं देखा, मैंने उनके पेर तक पकड़े, रो रोकर गिर गिराया, किसी ने नहीं सुना, अगर उस दिन उन लोगों ने मेरा साथ दिया होता, तो मैं एक फौजी हूँ, ठंड में, पहाड में, दूप में खड़े होकर लोगों की हिफाज़त करने वालों मैंसे हूँ मैं, चार-पांच कुतों के भौकने की वज़े से मैं लाचार हो गया था, लाश बन कर रहे था मैं, लाश, अपने लिए, अपने स्वार्थ के लिए, ये खुदगर्ज लोग, फौजी का निशाना बन गई ये छे लोग, बहले ही मैं अंदर रहूं, लेकिन जो होने वाला है, वो होकर रहेगा सर, बाहर कल वो छे लोग का सर काट दिया जाएगा, खुले आम, खुले आम काट दिया जाएगा सर, नहीं छोड़ने वाला मैं किसी को, कर सकता हैं, बाहर को पोड़ने वोप सर क्द एल्स, यहीं जाएगले वोग पिणिए कर दो मोईं हाई बस्टार्ट का बसे से जहँ हो फुर्ट कि लुर्टी कि अ हुड है सब को एक लेक दिन मरना ही है खालो मेरे बाप को ऑस्पिटल लेकर जाना है उनका डॉक्टर के बाद जाना ज़रूरी है कल मेरी बेटी का हार्ट का ऑपरेशन है ट्रेटमेंट के पेपर्स मेरे हाथ में है गल्ती तो मैंने की है ना मुझे मार दो मेरी बेटी की सिंदगी तुम्हें पता है मेरी बेटी की शादी रुख गई है हर बात पे गुस्सा करती है मेरी बीबी मुझे डर है कि वो कुछ कर ना बैठे अरे बापरे एक फोन करने दो ना घर पे आप बात करो चाहिए तो मुझे मत देना प्लेज मुझे माफ कर दो अलो या आई गॉड़ दुनिया में कोई भी स्वार्थी नहीं होना चाहिए ऐसा सारा का कहना था और आज तुम लोगे सामने उसकी बहुत हो गई और तुम लोगे ने कुछ नहीं किया वो दर से चिला रही होगी और तुम्हारे आखों के सामने ये सब हुआ और तुम लोगों ने नदर अंदाज कर दिया कि कि अश्याठी ने से अश्याठी एभ दुम्हारे अभर विप्सक ये सिर्थी और स्वारे विट्र ईए इसे लोगों रमिट्रष्ण यह लेघो है? हुआ लगी है ना? शायद तुम्हें नहीं, तुम्हारे पेट में पल रहे उस बच्चे को. है ना? बाइस साल तक जिस बच्ची को पाल पोस्ट कर उसकी मा ने बड़ा किया उसकी आसू के बारे में एक बार भी नहीं सोचा तुम लोगों ने और अब रो रहे हो सब कुछ खत्म कर दूँगा मैं तुम ये सब किसके लिए कर रहे हो अविष्य में चैन्स से जीने वाली महिलाओं के लिए दिल में उमीद का दिया चला कर बैठी उस मा के लिए तुम आपा आपल से लिए Ebi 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 Open the door Ebi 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 बेटा, अभी, दर्वाजा कोलो, बेटा, अभी, दर्वाजा कोलो. डरो मत, मैं ग्रीश पार्थ सार्थी, SP हूँ. अभी यकीन हो गया ना, किसी को कुछ नहीं किया है, उससे नहीं होगा, इतना कठोर दिल का नहीं है मेरा अभी, इनको मारने की हिम्मत तो मुझ में है. बदला लेने की हाग मेरे अंदर जल रही है, अगर मारना होता, तो मैं कपका इन लोगों को मार चुका होता, लेकिन ऐसा करने से मेरी शारा की मौत का बदला नहीं मिलता. इन लोगों ने जो गुना किया है, वो गुना इनको समझ में आना चाहिए, एक जान की कीमत क्या है, इन राक्षसों को उसका हैसास होना चाहिए. इन लोगों को सजा देने का अधिकार आपको किस ने दिया? अरेस्ट्रीम! नहीं सर, उनको अरेस्ट मत कीजिए, उनसे हमें कोई शिकायत नहीं है, गलती हमारी तरफ से हुई है, उस दिन अगर हमने ट्रेन की चेन खीची होती, तो शायद शारा बज़ जाती, लेकिन हम लोगों ने ऐसा नहीं कियो. वहाँ सर, गलती हमारी है, कानून से बढ़कर इंसानियात होती है, और इंसानियात से बढ़कर है इंसान का विश्वास, शारा के साथ जो हुआ वो किसी और लड़की के साथ ना हो. प्रश प्रश जो होती है, तो जो है। एक एहम इंफोमेशन के साथ, विलिंग्टन आइलेंड पहुचने वाली पुलिस की टीम, उन छे मुझीमों को धूर निकाला है, लेकिन गुनेगार कौन है, ये अब तक पता नहीं चल पाया है। किड्नैपर्स के बारे में ये छे लोग और पुलिस वाले खुल कर कुछ बताने के लिए तयार नहीं है। कौन है ये किड्नैपर्स? उनका क्या लक्ष है? इस सवाल का जवाब अभी भी एक रहस्य है। आगे की जानकारी के लिए आप बने रहे हमारे साथ। क्या हैं ये बने रहे हमारे साथ। कर दोग जानकारी को अवाब बने रहे हमारे साथ।